नमस्ते, हम वापस आ गए हैं अपने शहर, अपने धाम, अपने ऑफिस, यहाँ से फेस कैम वीडियो बनाता हूँ और आप लोगों तक पहुँचता है। होली की छुट्टी में काफ़ी दिनों तक घर पर रह गया था, फेस कैम वीडियो नहीं आ पा रहा था, लेकिन वीडियो रेगुलर आ रहा था जरूर। हालांकि आप लोगों ने फेस कैम वीडियो नहीं आने के चलते वीडियो देखना जरूर कम कर दिया था। बहरहाल हम लोग मुद्दे पर आते हैं और सीधे काम की बात शुरू करते हैं। इस वीडियो में हम लोग Vikas Lifecare कंपनी के बारे में बात करेंगे। इस वीडियो में बताऊंगा कि Vikas Lifecare में चल क्या रहा है, इसमें क्या अपडेट निकल कर सामने आया तथा आगे इस कंपनी का फ्यूचर ग्रोथ क्या है और हमें इसमें अब क्या करना चाहिए। आइए शुरू करते हैं। सबसे पहले देखिए, जो Vikas Lifecare कंपनी है, आपको पता है केमिकल कंपाउंड बनाती है और साथ में यह पॉलीमर्स और प्लास्टिक के बिजनेस से भी जुड़ी हुई है। लेकिन जो इसका मेन रेवेन्यू प्राप्त होता है इसके एग्रो प्रोडक्ट का जो बिजनेस है, इसी से कंपनी का जो क्वार्टर थ्री के नंबर आए थे उसमें जो कंपनी को रेवेन्यू और प्रॉफिट हुआ था सबसे ज़्यादा एग्रो प्रोडक्ट के बिजनेस से हुआ था। अब समझिए, इस कंपनी का मार्केट कैप है लगभग साढ़े छः सौ करोड़ रुपए का देखेंगे इस कंपनी का वैल्यूएशन हो चुका है और share price है पाँच रुपये चालीस पैसा। अब समझिए, कल शुक्रवार था, कल जब मार्केट क्लोज हुआ तो इसी प्राइस पर इसका क्लोजिंग हुआ और थर्सडे के दिन भी यानी कि प्रीवियस क्लोजिंग जो इस कंपनी का share price का था इसी सेम प्राइस पर हुआ था। मतलब दो दिनों से कंपनी का share price same price पर क्लोजिंग दे रहा है। इसके बारे में विस्तार से आगे बात करेंगे। फिलहाल यह देखिए कि यह हाई लगा चुका है सात रुपये नब्बे पैसा का और यह हाई इसी साल जनवरी में लगाया था, इक्कीस जनवरी को। इस दिन से हाई लगाने के बाद कंपनी का share price down जाने लगा, जो कि स्वाभाविक है, जब किसी भी कंपनी का share price कुछ बढ़ जाता है तो उसके बाद थोड़ा सा इसमें गिरावट आता है, तो उसके बाद डाउन जाने लगा और अभी कुछ दिनों से इसका share price एक कंसोलिडेटेड रेंज में ट्रेड करते हुए नजर आ रहा है। कंसोलिडेटेड रेंज का यह मतलब होता है कि जब share price एक खास रेंज में, मतलब अभी मान लीजिए यह छः से पाँच रुपए के बीच में ही कई दिनों से लटका हुआ है इसका share price, तो इसी को कंसोलिडेटेड या साइडवेज रेंज कहा जाता है। इससे जब share price बाहर निकलता है तो इसमें एक होता है धमाका, बहुत संभावना होता है कि कंसोलिडेटेड रेंज से जब share price किसी भी कंपनी का बाहर निकलता है तो ऊपर की तरफ ही जाता है। ऊपर की तरफ जाने का मतलब share price अभी जैसे पाँच पाँच रुपये चालीस पैसा है तो ऊपर छः सात रुपये तक जाता हुआ दिख सकता है, जैसे ही कंसोलिडेटेड रेंज से बाहर निकलेगा उसके बाद। तो सवाल है कि आखिर इससे बाहर कब निकलेगा। तो देखिए, Vikas Lifecare कंपनी से रिलेटेड जैसे ही कोई न्यूज़ निकल कर सामने आता है, आपको पता है यह एक ऐसा पेनी स्टॉक है जिससे रिलेटेड बहुत सारे न्यूज़ आते रहते हैं। तो जैसे कोई अच्छा न्यूज़ निकल कर सामने आएगा तुरंत इसमें अपर सर्किट लगेगा और share price ऊपर जाने लगेगा। ऐसा इसलिए होता है क्योंकि इसमें ऑपरेटर्स हावी होते हैं और खासकर पेनी स्टॉक में तो ऑपरेटर्स होते ही हैं, ये इंतजार करते रहते हैं किसी अच्छे न्यूज़ के आने का। जैसे न्यूज़ आता है इसके share price में तेजी देखने को मिल जाएगी और इसीलिए इसका जो रेजिस्टेंस लेवल है छः रुपया है। रेजिस्टेंस लेवल का मतलब होता है कि share price ऊपर शॉर्ट टर्म में कहाँ तक जा सकता है, तो ये इसका पहला रेजिस्टेंस लेवल है छः रुपया। और हालांकि शेयर बाजार में कुछ फिक्स नहीं होता, मान लीजिए इससे अगर बाहर निकलता है तो share price down भी जा सकता है, लेकिन उसकी संभावना कम है। फिर भी आप सपोर्ट लेवल जान लीजिए, सपोर्ट लेवल चार रुपया पचहत्तर पैसा। अगर प्राइस डाउन जाता है तो मैक्सिमम यहाँ तक डाउन आ सकता है, इससे नीचे आने का कोई इसका चांस नहीं है। अगर ओवरऑल बात करें तो share price ऊपर ही जाएगा क्योंकि इसका फंडामेंटल भी काफ़ी शानदार है। देखिए, कंपनी का रेवेन्यू, प्रॉफिट, असेट्स तीनों चीज़ पिछले क्वार्टर के हिसाब से बात करें तो तीनों में बढ़ोतरी हुआ है। तो फंडामेंटल जब अच्छा खासा बढ़ रहा है तो कह सकते हैं share price भी तेजी ऊपर ही जाएगा। और इसमें कर्जा बहुत कम हो गया। देखिए, पहले बयालीस करोड़ का इसके ऊपर कर्जा था, जिसको क्वार्टर थ्री के जब डेटा आया था उसमें देखा गया कि कंपनी ने अपने डेप्ट को कम किया है, बयालीस करोड़ से कम करके सीधे उनतीस करोड़ पर आ गया है। और क्वार्टर फोर का रिजल्ट अब आने वाला है, तो उसमें हो सकता है कि यह अपना कर्जा बिल्कुल समाप्त कर ले। कंपनी के ऊपर अगर कर्जा नहीं होता और कोई प्लेजिंग नहीं होता है तो अगर फंडामेंटल ज़्यादा स्ट्रॉन्ग नहीं भी हो तब भी उसमें अच्छा खासा शेयर प्राइस में तेजी देखने को मिलता है। अब यहाँ समझिए अपडेट के बारे में बताते हैं। आपको पता है विकास गर्ग जो इस कंपनी के एमडी हैं, उन्होंने अपने हिस्सेदारी बढ़ाया है, मतलब प्रमोटर्स ने अपनी हिस्सेदारी बढ़ाई है। समझिए 2.40% शेयर्स इन्होंने एक्वायर किया है अकेले विकास गर्ग ने। इससे क्या हुआ है कि जो प्रमोटर्स का होल्डिंग होता है कंपनी में वो इंक्रीज हुआ है। तो समझिए अभी Vikas Lifecare में जो प्रमोटर्स की होल्डिंग थी 14.81% थी और अभी भी आप देखिएगा किसी वेबसाइट पर जाकर तो यही इसमें अभी भी प्रमोटर्स की होल्डिंग दिखा रहा है। लेकिन चूंकि इन्होंने 2.40% शेयर्स एक्वायर किया है तो इससे यह जो होल्डिंग है बढ़कर 14.98% हो गया है। जो जब मार्च माह का डेटा आएगा होल्डिंग पैटर्न्स का तो उसमें अपडेट कर दिया जाएगा। फिलहाल अभी यही दिखा रहा है। आसान भाषा में कहें तो प्रमोटर्स ने हिस्सेदारी बढ़ाई है और जब प्रमोटर्स किसी कंपनी में हिस्सेदारी बढ़ाते हैं तो वो कंपनी के विकास के लिए अच्छा माना जाता है। इसके अलावा देखिए कंपनी का बिजनेस मॉडल फैंटास्टिक है, बिजनेस मॉडल में कोई कमी नहीं है, मल्टीपल बिजनेसों में कंपनी कूदी हुई है। आपको पता है कंपनी फ्यूचर ओरिएंटेड सेगमेंट पर काम करती है। फ्यूचर ओरिएंटेड सेगमेंट कहने का मतलब है कंपनी का जो बिजनेस मॉडल है, जैसे देखिए कंपनी केमिकल कंपाउंड बनाती है। आपको पता है कि यह एफएमसीजी और फार्मा सेक्टर के बाद जो सबसे दमदार सेक्टर माना जाता है वो केमिकल सेक्टर का माना जाता है। इसके अलावा प्लास्टिक का काम करते हैं, प्लास्टिक कोई बंद होगा नहीं और जब तक खेती बाड़ी है एग्रो प्रोडक्ट्स बिकेंगे ही बिकेंगे, इसलिए इसको फ्यूचर ओरिएंटेड सेगमेंट कह सकते हैं कंपनी का जो बिजनेस मॉडल है यह। तो यह बिजनेस मॉडल काफ़ी ठीक है, ये हमेशा चलेंगे ही चलेंगे। इसके अलावा कंपनी ने अनाउंसमेंट किया है कि इन इन लोगों का लक्ष्य है फाइनेंशियल ईयर्स 2022-23 तक ये एकदम डेप्ट फ्री हो जाएंगे। मतलब कंपनी के ऊपर जो उनतीस करोड़ का कर्जा है, इन लोग का इन लोग का कहना है कि यह कर्जा एकदम 2022-23 के अंदर ही समाप्त कर देंगे। अब समझिए, बहुत सारे लोगों का मानना है, जानकारी से बताते हैं कि ये जो स्टॉक है 2022 का मल्टीबैगर स्टॉक साबित होने जा रहा है, इसलिए अगर आपका इसमें होल्डिंग है, आप इसके शेयर्स को बाई करके रखे हुए तो इसमें बने रहिए, कुछ समय दीजिए। और जो लोग नया इसमें एंट्री लेना चाहते हैं, नया इस कंपनी के शेयर्स को बाई करते हैं, उनसे गुजारिश रहेगा कि कम से कम क्वार्टर फोर का रिजल्ट आने आ जाने दीजिए। क्वार्टर फोर का रिजल्ट आने के बाद इसमें आप एंट्री लीजिएगा तो आपके लिए बेहतर होगा, अभी इसमें एंट्री नहीं लीजिए। तो उम्मीद करता हूँ मेरी बातें आपको समझ में आई होंगी, मैं जो बताना चाह रहा था। अगर फिर भी मन में कोई सवाल है, इस वीडियो से रिलेटेड कोई सवाल है तो मुझसे comment में पूछ सकते हैं। पर्सनली मुझसे जुड़कर बातें करना चाहते हैं तो मुझे इंस्टाग्राम पर फॉलो कर सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद, शुक्रिया।